Hey viewers, this is Shalini. Welcome back to Shalini Classes. First of all, good morning to everyone. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप अच्छे होंगे। आप सभी के प्रैक्टिकल लगभग अलग अलग कॉलेज में देखने को मिल रहे हैं। हम अपनी सेकेंड सेमेस्टर की पढ़ाई, मैंने आपको डेट बताई थी, बीस तारीख से हम स्टार्ट करेंगे। आज अठारह है, कल उन्नीस, परसों से हमारी क्लासेस रेगुलर बेसिस पे चलेंगी, अच्छे से चलेंगी, सारी चीज़ें प्रॉपर डिटेल में शुरू से हम लेकर एंड तक अपने सफ़र को लेकर चलेंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपसे यहाँ पे अच्छे से ढंग से प्रॉपर तरीके से आपको ये बताना चाह रही हूँ पहले कि आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, वो भी इंग्लिश में। आप यहाँ पे UP DELED का सेकेंड सेमेस्टर जो आपका है, जो आप इस समय सेकेंड सेमेस्टर में जाने वाले हैं, उसके बारे में जो सिलेबस आपके दिए गए हैं उनके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। मैंने आपको दो सिलेबस सब्जेक्ट का बताया था, ठीक है। एक वर्तमान के नाम से एक सब्जेक्ट है जिसको एजुकेशन फर्स्ट कह रहे हैं, वो पूरा ब्रीफ में बताया। फिर मैंने आपको मैथ बताया। आज की इस वीडियो में मैं आपको इंग्लिश के बारे में फुल डिटेल में बताऊंगी कि आपको क्या चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। आप शालिनी डेल क्लास बने हुए हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल ना भूलें। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं तुरंत रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगी। तो चलिए देखते हैं क्या है इंग्लिश के पूरे कंप्लीट सिलेबस में जो आपको पढ़ना है, ठीक है। इंग्लिश आपका जैसा कि आप देख रहे हैं सेकेंड सेमेस्टर में है और फोर्थ सेमेस्टर में मिलेगा, ठीक है। दो सेमेस्टर में आपको इंग्लिश पढ़ना है। पच्चीस नंबर का पेपर है, काफ़ी बढ़िया रहता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कुछ चीज़ें आपको नई देखने को मिलेंगी जो आपने अभी तक नहीं पढ़ा है। देखते हैं वो क्या है। सबसे पहले यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट है वो है थ्योरेटिकल एस्पेक्ट। यहाँ पे क्या चीज़ें पढ़नी है देखिए, यहाँ पे आपको एक टॉपिक दिया हुआ है different approach and methods of teaching English. अलग अलग अप्रोचेस होते हैं और अलग अलग टीचिंग इंग्लिश को टीच करने के, पढ़ने के, जानने के, समझने के मेथड्स होते हैं। तो आपको यहाँ पर different approach and methods of teaching English से एक टॉपिक मिला है, वो आपको पूरा कंडक्ट करना है, करेक्ट। नेक्स्ट देखिए बाइलिंगुअल अप्रोच। बाइलिंगुअल अप्रोच का किसने दिया है, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या-क्या है, इनके बारे में फुल डिटेल में आपको देखने को मिलेगा। तो दूसरा टॉपिक हो गया। तीसरा सब टॉपिक यहाँ पे दिया है डॉक्टर वेस्ट न्यू मेथड। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किसने दिया, इनमें क्या था, क्या चेंजेस थे, दोनों में क्या रूल थे, ये मेथड्स एक दूसरे मेथड से कैसे इंटरकनेक्टेड था, फिर इनको अगर एक चीज़ है वही चीज़ डिफाइन करा था क्यों अलग से बनाया गया, ये सारी चीज़ें आपको दिखेंगी। आपको ये डायरेक्ट पूछ लेगा कि what do you mean by doctor West new method, what is a bilingual method. ऐसे आपको बेसिकली दो लाइन से तीन लाइन में आपके प्रश्न में वेरी शॉर्ट शॉर्ट में पूछ लेता है, ठीक है। काफ़ी प्रश्न बनते हैं ये, ये जैसे होता है ना कि पूछने वाला टॉपिक है, वो टॉपिक है ये, ठीक है। ऑडियो लिंगुअल मेथड, ये भी ऑडियो वीडियो मेथड, तो ये भी एक टॉपिक है जिसको आपको समझना है, क्या ऑडियो क्या वीडियो, ये क्या तरीका है समझाने का या पढ़ने का, इसका यूज़ करके कैसे समझा सकते हैं, ये सारी बातें आपको देखने को मिलेंगी। लैंग्वेज गेम एक टॉपिक है, ये भी आपको देखें, इसमें लैंग्वेज को सिखाना है, लैंग्वेज को पढ़ाना है, वो भी गेम के थ्रू, वो भी गेम के थ्रू, तो ये भी एक टॉपिक है। तो ये थ्योरेटिकल एस्पेक्ट जो आपका दिया था उसके अंदर ये सारे जो थे सब टॉपिक्स थे जो आपको पढ़ने हैं। अभी तक आपने ये चीज़ें नहीं पढ़ी होगी, ये वही बच्चा पढ़ा होगा जो बीए इंग्लिश से किया होगा, जो बीए में इंग्लिश लिया होगा वही ये, ये चीज़ें पहले पढ़ चुका होगा, अदरवाइज़ अभी तक किसी बैकग्राउंड का बच्चा ये चीज़ नहीं पढ़ा रहता है, करेक्ट है।
और एक बात और कहना चाहूँगी यहीं पर, इससे जो प्रश्न है आपको सीटेट में मिलेगा। ये ऐसा टॉपिक है, ऐसा यूज़फुल टॉपिक है जो काफ़ी वैल्यूएबल तब हो जाता है जब आप सीटेट का पेपर देने जाएंगे तो वहाँ पे थ्योरेटिकल जो थ्योरी की चीज़ थ्योरी की चीज़ें रहती हैं वो ज़्यादा आती हैं इन कंपैरिजन तो जो ऊपर से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कॉल्ड एज या अबाउट एज समथिंग समथिंग, तो उन चीज़ों में ये कॉन्सेप्ट ज़्यादा पूछा जाता है, इसलिए आप इसको छोड़ नहीं सकते हैं। एक तो आपके deled में है, दूसरा सुपर टेट में कुछ कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी, सीटेट में ज़्यादा मिलेंगी, करेक्ट। जो अच्छा इंग्लिश लेगा या उर्दू लेगा या जो भी करेगा, बात की बात है। ये मैंने आपको बताना चाहिए क्योंकि आप रिलेट करिए कि आपको कहाँ ये फर्दर काम आएगा, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट देखिए। अब यहाँ पे दूसरा टॉपिक है वो है क्लासरूम टीचिंग। इनका कंटेंट क्या है, English in our daily life में क्या कैसे कैसे यूज़ करते हैं, कहाँ कहाँ हमें यूज़ करना चाहिए, ऐसे कुछ वर्ड सेंटेंस कह सकते हैं, कुछ ग्रीटिंग, किसी को ब्लेसिंग करना हो, विशिंग करना हो, ये तमाम चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, कुछ वर्ड्स मिलेंगे आपको, फ्रेजेस मिलेंगे आपको। फिर है introducing introducing English alphabet and relevant names of birds, animal, flowers, vegetable, ये अलग अलग नाम आपको मिलेंगे, सब आपको पता है। फिलहाल यहाँ पे आपको नंबर्स मिलेंगे, बेसिक एकदम जो जीरो लेवल की इंग्लिश होती है उसकी स्टार्टिंग यहाँ से है फिलहाल। फिर यहाँ पे देखिए oral practice of simple sentence, ये टॉपिक बढ़िया। अब यहाँ पे ग्रामर की जो कॉन्सेप्ट स्टार्टिंग है वहाँ पे आपको ये समझना है कि आपको इंग्लिश ग्रामर का सेंटेंस का जो पोर्शन है कि सेंटेंस क्या होता है, कितने टाइप का होता है, वो आपको मिलेगा। आपको इससे प्रश्न आएगा कैसे कि आपको जो है फिल इन द ब्लैंक्स दे देगा, बीच में पूछ लेगा यहाँ पे क्या हो, या आपको सेंटेंस दे देगा, बोलेगा कि सेंटेंस आप चूज़ करो, या आपको सेंटेंस दे देगा, बोलेगा कि इसमें मिक्स सेंटेंस दिया है तो आपको कंपाउंड सेंटेंस बनाओ, समथिंग समथिंग, आपको ऐसे क्वेश्चन अराइज होते हैं, करेक्ट। देखिए अब यहाँ पे जैसे यहाँ पे दूसरा क्या है, यहाँ पे नर्सरी राइम, एक टॉपिक यहाँ पे राइम से है, राइम का भी कॉन्सेप्ट आता है कभी-कभी, जैसे एक दो बार पूछा गया है, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन आता है, ठीक है। तो ये राइम्स का इसमें है सेक्शन, राइम से भी प्रश्न आपको मिलेगा, ठीक है। इनोटेशन पूछेगा, काफ़ी चीज़ रिदम पूछेगा, उसमें लिरिक्स पूछेगा, कुछ कुछ चीज़ें एक दो क्वेश्चन हैं जो पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे है राइटिंग प्रैक्टिस में आप देख सकते हैं आपको हैंड राइटिंग के लिए और स्पेलिंग राइटिंग के लिए आपको सिखाएगा, बताएगा आपको। जैसे कि जो है आप बोल सकते थे मैन, मैन की स्पेलिंग आपसे पूछ लेगा तो यहाँ पे डैश दे देगा और यन कर देगा, तो मैन और मैन दोनों की स्पेलिंग में डिफर होता है, ई का और ए का, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया रहेगा ए भरना है या ई भरना है, तो वो चीज़ें यहाँ पे आपको ऐसे स्पेलिंग वगैरह सिखाने का प्रोसेस है। नेक्स्ट देखिए ग्रामर में क्या है, kinds of sentence, parts of sentence, कोई बात नहीं, बहुत अच्छे से हम बेसिक ग्रामर हमेशा पढ़ते आए, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। पंक्चुएशन आप देख रहे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, अच्छे से कर लेंगे, बहुत बढ़िया तरीके से कर लेंगे, ठीक है। ये यहाँ पे determiner a and the article जो ये यूज़ होता है काफ़ी, इनसे प्रश्न आपको fill in the blanks type के काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। हम बेसिक ग्रामर पढ़ते आए हैं, हमें दिक्कत नहीं होगी, आप मेरे साथ बने रहिएगा, मैं आपका ये कॉन्सेप्ट बहुत बढ़िया क्लियर करवा दूंगी, आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होएगा। जिसका भी इंग्लिश नहीं है या इंग्लिश बैकग्राउंड से नहीं, उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप मेरे चैनल से जुड़े रहिएगा, चीज़ों को टाइम टू टाइम देखते रहिएगा, रिवाइज करते चलिएगा आपकी हर एक चीज़, और नोट्स मैं आपको प्रॉपर तरीके से बेटर तरीके से आपको कंडक्ट करवाऊंगी, ठीक है। अब यहाँ पे कन्वर्सेशन के लिए कुछ चीज़ें हैं, क्लासरूम के कैसे इंस्ट्रक्शन देना है, सेल्फ इंट्रोडक्शन कैसे देना है, जैसे आप कहीं जाते हैं कोई चीज़ का इंट्रोडक्शन देना है तो उसके बारे में आपको कॉन्सेप्ट सिखाया जाएगा कि आप कैसा कहीं इंट्रोड्यूस कर सकते हैं खुद को, एक्सेट्रा एक्सेट्रा चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं फेनोइम से है, फोनीम से है कुछ चीज़ें, कैसे कितने वॉबल्स होते हैं, स्लैबली है, ये भी चीज़ें आपको कुछ देखने को कितने वर्ड होते हैं, अलग अलग हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, ये सारी चीज़ें हम अच्छे से कर लेंगे। कुछ चीज़ें यहाँ पे और दी गई हैं, देखिए यहाँ पे, ये यहाँ पे आपको ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं, नरेशन देखने को मिलेगा जो आपको नरेशन से कॉन्सेप्ट आएगा पूछने को आपको, और ये वोकैब का आएगा आपको, ये नाउन के प्रकार पढ़ने हैं, जेंडर वगैरह पूरा पढ़ना है, डिटरमाइनर पढ़ना है, देखिए पॉजिटिव है, डिमॉन्स्ट्रेटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव, डिटरमाइनर्स के जितनी भी चीज़ें ये पढ़ना है, कहाँ पे इनका, कहाँ पे फ्यू का, the few का, कहाँ पे मच का, लिटिल का, नाइदर आइदर, कहाँ पे इनका क्या प्रयोग होता है, आपको ये सारी चीज़ें पढ़ने को मिलेंगी। काफ़ी बढ़िया रहेगा आपको। यहाँ पे आपको प्रोनाउन भी मिलेगा, एडजेक्टिव मिलेगा आपको देखने को, यहाँ पे आपको पास्ट फ्यूचर की चीज़ें भी कुछ देखने को यहाँ पे मिलेंगी, अफर्मेटिव नेगेटिव सेंटेंस के प्रकार भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये आपको वर्ब भी मिलेगा, आपको यहाँ पे टेंस भी पढ़ना रहेगा, काफ़ी कुछ दिया है आपको, प्रोनाउन पढ़ना रहेगा, एडजेक्टिव है, डिग्री का कंपैरिजन पढ़ना रहेगा, ये सारे कॉन्सेप्ट आपको जो आपका बेसिक ग्रामर है वो पर देखिए। और भी चीज़ें यहाँ पे एक्टिव पैसिव है, ठीक है, यहाँ पे noun, number, article, verb, adjective, degree, spelling, punctuation, pronunciation, आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी। वॉबल, कॉन्सोनेंट, सारी चीज़ें आपको पढ़नी है, reading, paragraph, dialogue, poem, annotation, सब कुछ आपको पढ़ने को मिलेगा। आपके इंग्लिश का जो सिलेबस है थोड़ा ब्रॉड भी है, आप ये कह सकते हैं कि आपका प्रोजेक्ट का मैटर है कि आपको प्रोजेक्ट जो मिलता है बनाने को असाइनमेंट में, वो सारी चीज़ें आपको मैंने यहाँ पे शेयर करके दिखा दी, ठीक है। आपका जो कॉन्सेप्ट आएगा एग्जाम में वो आपका यहीं तक रहेगा, ऊपर से लेके फ़िलहाल आपको बेसिक पूरा ग्रामर पढ़ना है। आप हमेशा ग्रामर पढ़ते आए हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। हमको जो नया कॉन्सेप्ट अगर देखने को मिलेगा वो भी ये थ्योरेटिकल एस्पेक्ट है, मैं इसको आपको बहुत अच्छे से करवाऊंगी। आप बस मेरे चैनल साथ बने रहिएगा, वीडियोज़ को रिपीट करके देख लीजिएगा, नोट्स आपको दे दूंगी, मल्टीपल टाइम रिवाइज कर लीजिएगा। इंग्लिश में नोट्स मिलेंगे और पेपर इंग्लिश में ही लिखना है, ठीक है, हिंदी में नहीं लिखने को मिलेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। पच्चीस नंबर का कॉन्सेप्ट है इसका, काफ़ी अच्छे सब कुछ हो जाएगा। उम्मीद है आपको यह वीडियो हेल्प मिली होगी, अच्छा लगा होगा। अगर समझ में आया है, हेल्प मिली है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए, मेरे चैनल साथ बने रहिए। हम सेकंड सेमेस्टर की तैयारी जो अपनी है वो नेक्स्ट सेमेस्टर में जो चल रहा है हमारा, हम बीस तारीख से इसको कंडक्ट करेंगे। एक दिन में दो क्लास होगी, सुबह दस बजे और शाम को छः बजे से हम क्लास लिया करते थे, या टाइम हम चेंज कर लेंगे, पूछ लेंगे आपसे, ठीक है। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.